हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका नए वीडियो में। तो दोस्तों ये वीडियो में आप देख सकते हैं इस कंबाइंड बोर्ड का कनेक्शन, इंडिकेटर, इसको स्विच ऑन करने पे इंडिकेटर चल रहा है। तो कुछ लोगों की शिकायत होती है दोस्तों कि उनको कंबाइंड बॉक्स का कनेक्शन करना तो आता है लेकिन इंडिकेटर का कनेक्शन कैसे करना है वो नहीं आता है। तो दोस्तों उनके लिए जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है और प्लस उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जो लोग कंबाइंड बॉक्स का कनेक्शन नहीं जानते हैं, किसी भी बोर्ड का कनेक्शन नहीं कर पाते हैं, उनका आज सारा डाउट दूर हो जाएगा और वो पूरा कनेक्शन प्रॉपर तरीके से कर पाएंगे आज के बाद। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना। तो दोस्तों इस तरीके का एक कंबाइंड बॉक्स होता है सोलह एम्पीयर, इसको पावर बोर्ड भी बोलते हैं क्योंकि हैवी लोड के लिए होता है, जैसे कि हमारा हीटर, इंडक्शन या पानी गर्म करने के रोड वगैरह चलाने के लिए ही ये बोर्ड होता है, जो हैवी लोड के लिए होता है घर पे। तो फ्रेंड्स इसका कनेक्शन होकर नहीं आता है वहाँ से, ये आपको बिना विदाउट कनेक्शन मिलेगा। तो इसमें जो वायर लगाना है वो कुछ अच्छी क्वालिटी का वायर लगाना है दोस्तों, क्योंकि इसमें लोड चलने वाला है, ठीक है। तो हमने हैवेल्स का एक एम एम वायर लिया है फ्रेंड्स ये। तो अब हम इसका कनेक्शन करके दिखाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। इसको कंबाइंड बॉक्स भी बोलते हैं, पावर बॉक्स भी बोलते हैं और दोस्तों सोलह एम्पियर का स्विच सॉकेट बोर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। अभी फ्रेंड्स इसको खोल लेते हैं और खोलने के बाद में आपको बताते हैं कि इसका कनेक्शन कैसे करना है। वीडियो प्रॉपर देखना फ्रेंड्स, क्योंकि अगर कोई भी कनेक्शन आउट हो जाता है तो उसमें फॉल्ट होने के चांस रहते हैं। तो किसी भी बोर्ड का आप वीडियो देख रहे होते हैं कनेक्शन का, वो प्रॉपर देखना चाहिए। तो फ्रेंड्स अभी हमें क्या करना है, देखिए सिंपल तरीका जो होता है ना, वो सब किसी भी बोर्ड को वायरिंग करने का सिंपल तरीका है। मेन पावर सप्लाई जो है हमें सबसे पहले स्विच में लगा देनी है। एक स्विच हो, दो स्विच हो या तीन स्विच हो, उनमें सबसे पहले मेन पावर सप्लाई दे देनी है। तो सभी में मेन पावर सप्लाई दे देनी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो सब में मेन पावर सप्लाई एक पॉइंट में दे देनी है और उसके बाद में क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ से हमें एक पॉइंट निकालना है इसका इंडिकेटर का, यहाँ से, और इधर की तरफ इसको घुमा देना है। आपस में टच होना नहीं है, इस, इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपस में टच नहीं होना चाहिए। और इस इधर की तरफ हमने इसको घुमा दिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर इस वायर में जो इंडिकेटर का सिंगल वायर है उसमें हम एक हल्का फुल्का कोई भी वायर ले सकते हैं, क्योंकि इसका लोड तो होता नहीं है फ्रेंड्स, इसका मेन लोड से कोई संबंध नहीं होता है। तो इसमें हल्का फुल्का कोई वायर लेकर इस तरीके से इसको छोड़ेंगे। और जो दूसरा मेन पावर सप्लाई है फ्रेंड्स, सबसे पहले उसी को ले लेंगे, क्योंकि उसमें थोड़ा आपको आसान लगेगा, जैसे मैं बताऊंगा आपको। तो इस तरीके से दूसरा मेन पावर सप्लाई है उसमें इसको करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से कनेक्ट करेंगे दोनों वायर, एक इंडिकेटर का वायर हो गया और एक मेन पावर सप्लाई वायर हो गया, ठीक है। अब फ्रेंड्स इसका जो हमारा न्यूट्रल फेस है इस पर हम लगा देंगे इस तरीके से, ठीक है। अब इसको टाइट करेंगे तो दोस्तों आप देख रहे हैं एक इंडिकेटर का वायर भी इधर आ गया। ये हमने जो वायर अलग से जोड़ा है वो इसलिए जोड़ा है ताकि यहाँ तक इस वायर को हम पहुँचा सकें। अब फ्रेंड्स हमारे पास ये एक वायर बचा हुआ है इंडिकेटर का, तो इसकी लंबाई काफ़ी होती है, इसमें हमें किसी वायर जोड़ने की ज़रूरत नहीं होगी। इसे हमें इस वायर के साथ यहाँ पर कनेक्ट करना है इस तरीके से। अब हम इसको करेंगे टाइट।
तो फ्रेंड्स अभी हमने इसको टाइट कर दिया है इस तरीके से। और अब स्विच का जो दूसरा वाला पॉइंट है वहाँ पर अब हम इस वायर को कनेक्ट करेंगे। फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल तरीका है इस तरीके से वायरिंग करने का। कुछ लोग क्या करते हैं इसमें उलझ जाते हैं, तो इस तरीके से यहाँ पे हमें वायर को कनेक्ट कर देना है प्रॉपर इस तरीके से फ्रेंड्स, ठीक है। अभी हमारा इंडिकेटर का कनेक्शन भी हो गया है, स्विच सॉकेट का कनेक्शन भी हो गया है विद स्विच, ठीक है। स्विच के साथ में सॉकेट का कनेक्शन भी हो गया है। मेन पावर सप्लाई भी हमने इसको दे दी है। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, आप एक बार फिर से देख लीजिए फ्रेंड्स, मेन पावर सप्लाई के जो हमारे वायर हैं दोनों, हमने एक स्विच को दे दिया और एक सॉकेट को, ठीक है। और उसमें जो हमारा सॉकेट का दूसरा वाला पॉइंट बचा है उसको स्विच के साथ में कनेक्ट कर दिया इस तरीके से, ठीक है। एक मेन पावर पॉइंट यहाँ पे दे दिया हमने, एक यहाँ पे दे दिया और स्विच का जो तो खाली पॉइंट है उसको सॉकेट के साथ में कनेक्ट कर दिया यहाँ पे, ठीक है। इंडिकेटर का एक वायर यहाँ पे आ गया और एक इंडिकेटर का वायर यहाँ पे आ गया, दोनों सॉकेट में लगा देने फ्रेंड्स, ठीक है। अब हम इसको करेंगे क्लोज, और क्लोज करने के बाद में एक बार इसको चेक करेंगे कि स्विच ऑन करने पे इंडिकेटर भी चल रहा है और सॉकेट में लाइट भी आ रहा है, तो ये शो हो जाएगा। इसको हमने कर दिया है ओके, ठीक है। अब फ्रेंड्स अब हम इसको करते हैं चेक। मेन पावर सप्लाई इसमें ऑन कर दिया हमने। देखिए फ्रेंड्स स्विच दबाने पर जैसे हम स्विच को ऑन करेंगे वैसे इंडिकेटर हमारा इंडिकेट करना स्टार्ट हो जाएगा। जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी दोस्तों। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you.